दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले जो पाचवा अपडेट्स आया है ताजा अपडेट्स उसके अनुसार हम आपको चानकारी दे दें कि नालंदा में फिर एक नए मरीज की पुष्टी हुई है यानि नालंदा में अब टोटल कोरोना पोजेटिव मरीजों की संख्यात 37 पर पहुँच चुकी है जी हाँ इसके पहले नालंदा में 36 कोरोना पोजेटिव मरीज थे जिसमें 35 ठीक हो गया है ठीक होकर कोरोना वीजेता बन चुके है और वो अपने घर चले गया है एक मरीज अभी भी कोरेंटाइन सेंटर में कोरेंटीन है वहीं आज एक नए मरीज मिलने के बाद नालंदा में मामला थोड़ा सा गंभीर हो गया है पीछले कई दिनों से नालंदा में एक भी मरीज नहीं मिल रहे थे लेकिन आज एक बार फिर नालंदा में कोरोना पोजेटिव के नहीं मरीज मिले हैं इसके बार नालंदा का अंकड़ा 37 पहुँच गया है इसके साथ हम आपको वताते चले कि जो स्वास्तवाग का पाँचवा अपडेट है उसके अनुसार हम आपको जानकारी दे दें कि आज अभी जो पाँचवा अपडेट से है उसके अनुसार तीन नए कोरोना पोजेटिव मरीज मिले हैं उसके साथ पूरे बिहार का अकड़ा जो है पांसो चहुत्तर पहुंच गया है आप ट्वीट भी देख सकते हैं स्वास्त सचीब जो ट्वीट किये हैं उसके अनुसार पाचबा अपडेट है वो हम आपको वतादे लिखा गया है इनके इन्फेक्शन की जानकारे उपलब्द की जा रही है टोटल पांसो चहुत्तर मरीज हो गया है नालंदा में 37 पहुंच गये 727 परोज के जीले नवादा से भी खवर है जहां एक नए मरीज मिले हैं इसी जो पाचबा अपडेट है उसके अनुसार हम आपको बता रहे हैं कि एक मरीज नवादा और एक मरीज नालंदा से मिले हैं तो नवादा में आकला 5 पहुंच गया और नालंदा में आकला 37 पहुंच गयी है इसी के साथ पूरे बिहार में आकला 544 हो गया है और एक मरीज वेगूस राय से मिले हैं, जो तीन नए मरीज भी मिले हैं, कोरोना पोजेटिव के, वो हम आपको सारी जानकारी दे दी, एक वेगूस राय से हैं, एक नवादा से हैं, और एक नालंदा से हैं, नालंदा के जो पूरुस पोजेटिव मरीज हैं, उनका उम्र पैं जबकि बेगूस राय के चंदपूरा के है। सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले।